हेलो व्रबान दिस इस अप्रिशेक रायन वेलकम यूवल टूर फेवरेट यूटूब चैनल राइजूकेशन राइजूकेशन चैनल पर आप सभी बायबंदों का हरदिक स्वागत हैं मित्रों यह टॉपिक है कि ओमार में आप गलतियां करते हैं गलतियां ऐसी गलतियां कि जो आपको लगता है कि वो सही नहीं हो सकती ऐसी गलतियां जिससे लगता है कि आपकी OMR शीट रिजेक्ट हो जाएगी ऐसी गलतियां जिसको करने के बाद लगता है कि मारा रिजल्ट नहीं आएगा इन सबी गलतियों को नजर अंदाज करते हुए आज मैं ऐसे ऐसे आपको ट्रिक्स बताऊंगा और जादा नहीं एक दो ट्रिक्स हैं जिसको आप फॉलो करते हैं एक्जाम में तो I hope कि आपका result सही सलामत रहे आपकी copy चेक हो आपकी OMR चेक हो और आपका result आ जाए और आप सेलेक्ट हो जाएं मैंने इसके पहले पूरे यूटूब पे maximum OMR के उपर वीडियोज बनाई हैं लगबग 5-6 वीडियोज ऑफ्लाइन वीडियोज और यह इसमें समलित है और एक दो जानकारी नहीं available हो पाती है कक्षन रेश्चक इन्वेजिलेटर आपको सही चीज नहीं बता पाते हैं और बता भी कैसे पाएं उनके पास जानकारी का अभाव रहता है अन्ट्रेंड इन्वेजिलेटर वहाँ पे मौझूद रहते हैं एक कॉमन सी बात बताते हैं कि साइस भरियेगा यह यह पूरी तरह नहीं बताते हैं बस आपको देखते हैं कि फॉलो कर लीजिए इन सारी चीजों को इंस्रक्शन दी हैं आप खुद पढ़ लीजिए और व कारण हो सकते हैं किसी की मेंटल प्रेशर को कह सकते हैं किसी को जल्दबाजी कह सकते हैं किसी को लापरवाही कह सकते हैं कई चीज़ें आज सकती हैं तो आज हम जानेंगे कि आप से जो अमर में गलती हो जाती है ज्यादतर एक्जाम्स में और इतना बेटर आप तयारी करते हैं और इतनी improvement आप लगातार प्रैक्टेस और इतने घर सारी exam को राद दिने करते हैं और OMR में गलतियां कर देते हैं फिर उसका परशान होते हैं दूसरों से phone up करते हैं तो अब उसको करने की आवश्यक्ता नहीं है सीधा समतलब है कि आप आप बेफिकर रही है इस वीडियो को देखने बाद I hope कि आपकी सारी tension दूर हो जाए तीन बातों का रखे ध्यान अगर वह इमार में आपसे गलती हो जाती है और यह आपकी परिक्षाओं के लिए बहुत important है आने वाले बहुष में जितनी परिक्षा हैं उसके पहले यह वीडियो बना दे रहा हूं मैं ताकि आप भविष में कोई भी एक्जाम देने जाए तो अगर यह सारी चीज़ें पॉइंट्स अपने दिमाग बें रखते हैं और जितने लोगों ने मुझे फोन काल किया था मैसेज किया जो आपके पिछली भरती हुई है जितनी एक्जैम्स हुए हैं तो उससे मुझे लगा है कि अभी यह जानकारी का अबाव है और आप लोगों को यह बात बतानी चाहिए तो परिक्षा में अगर गलत OMR हो चुकी हैं तो OMR बे कोई टिप्स बताओं उसके पहले मैं आप लोगों को OMR के दर्शन करा देना चाहते हैं को OMR exactly होता कैसा है जो पहली बार as a fresh candidate पहली बार appear हो रहे होते हैं 10% केसे ऐसे होते हैं 10% अभ्यरती candidate ऐसे होते हैं जो पहली बार OMR पर देते हैं exam और उनसे तूटियां होने की maximum probability होती है maximum chances होते हैं उनसे तूटियां हो जाए और 90% लोग होते हैं जो कई बार exam देते हैं फ्री भी तूटि करते हैं तो उन 10% के बराबर में आ जाते हैं तूटि करने में तो अब पहले OMR के बारे में जान लीजिए अगर आप कोई teaching exam हम लोग basically हमारे आप फोकस कर रहे हैं या KVS, NVS, DSS, B, TGT, PGT, LT grade कोई भी exam आप फोकस करते हैं तो यह आपके लिए बहुत important है आपका roll number, आपका question booklet number, आपका paper code जो आपको booklet code या paper code जो कह लिए आपका venue code यानि center, examination center code, आपका test booklet series, इतनी चीजे matter करते हैं गलती ही करती हैं, ठीक है, इसमें अगर आप truth करते हैं तो फिर problem होती है, exactly problem होती है, और हमारी जो ये आपको trick बता रहे हैं, आप अच्छा score कर रहे हैं और यहाँ पर अगर आप गलती करते हैं तो वहाँ के लिए मैं trick बता रहा हूँ, एक trick यहाँ के लिए बताऊंगा, औ और दूसरी trick मैं यहाँ के लिए बताऊंगा, कि यहाँ पर अगर गलती हो जाती हैं तो उसको कैसे improve कर सकते हैं आप, तो यह रही OMR, OMR की tricks जाने से पहले पहले इसके instructions हम लोग पढ़ लेते हैं, अब OMR exactly भरनी कैसे हैं, मैं इसके बारे में बता दूँ आपको, जैसे यहा यहाँ पर हम लोग क्या follow करते हैं, इसके पहले बाला मैंने वीडियो कही डियर सारे, मैंने अपने playlist में create कर दिया है, वह OMR solution के नाम से एक playlist बनाईए अपने channel पर, उसमें आपको 5-6 वीडियो मिल जाएंगी, और उसको आप जाके देख सकते हैं, यह भी वीडियो उसी में स साथ लिखा है साथ प्या जाएए, 0-0-0 लिखा है पहले ही column row में 0-0-0 भर दिजे, साथ नमबर फिर नीचे आ जाएए, पांच नमबर यहाँ आ जाएए, साथ नमबर यहाँ आ जाएए, तो यह मैंने सारे instructions दे दिया है, बार-बार उसी को repeat करना अच्छी बात नहीं है, आप लोग बार-बार इतने समझ सकते हैं, irritation भी होती लोगों को, तो अब डेरेट चलते हैं कि क्या instructions होते हैं, उसको पहले हम लोग देख लेते हैं, So basically, I am talking about the instructions, जो instructions दिये रहते हैं, तो यह ऐसा ही कुछ रहता आपके पास instructions, कि please read all instructions, यहां पर प्लीज भी लिखा रहता है, क्रिपया, हाँ जोड़कर विनमर निवेदन रहती है, तो इसको please follow करा करिए, आपका exam है, आपके लिए लोग परिक्षा, प्रवंधन पुरा आपके लिए लगा रहता है, तो आप please make sure that आपने यह पूरा पढ़ा है, तो कैसी होनी चाहिए और देखिए यहां पर यह अब तो इस तरीके से भी आने लगा है कि correct कैसा रहेगा गलत कैसा रहेगा अगर आप ऐसे भरते हैं तो यह गलत है, तो यह सारी चीज़ें आपको graphical representation के थूरू ही सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है, देख लीज़ें यहां पर ठीक है, तो यह पूरा चीज मैं अपने टेलिग्राम ग्रूप में आप लोग को available करा दूँगा, मेरा टेलिग्राम ग्रूप है राइजुकेशनल जिस नाम से आपका चैनल है, यह उसी नाम से है, यह मैं पूरी चीज महां provide करता रहता हूँ, आपके लिए tips, tricks, आपके audio, article सारी चीज महां provided है, अब चलते हैं, में अप tricks जानते हैं, जिसके लिए आप इस वीडियो में बने हुए हैं, आपके लिए 50% आपने परिक्षा पास कर लिए, यह जान लिए, तो परिक्षा बहुन में तैय समय से पहले पहुंच जाईए, कम से कम आदा घंटा, ज्यादा कुछ लोग बताते हैं, घंटा डिल घंटा पहले, बिल्कुल आवशकता नहीं, आप आराम से हैं, क्योंकि ज्यादा टाइम बैठेंगे, तो वहाँ पे भी बोर होंगे, आप लिए निगेटिविटी आईगे, पॉस्टिव बने रही है, औ थोर टाइम से पहले पहुँचाए, अपनी सीट पर बी कमफरडेबल, कि आपकी मेक शूर डाट, आप अपनी सीट पर ही बैठें, सारी चीज अपने पास, बॉटर बॉटर बॉटल, सारी चीज अपने पास रखिए, इसके जाद ओमर में दिएगे इंस्रक्शन साब ध्या मेरा सुआ अनुभव है, कई एक्जाम का, उसका मैं बता रहा हूँ, कि गोला या बबल गलत हो जाने पर, उसको सिंपली आप क्रॉस कर दिया करी और दूसरे सही गिले कर भर दिया करी, फॉर एक्जाम्पल, बहुत सिंपल लगा होगा आपको, लेकिन यह आपको किसी ने नहीं बताय होगा, और बताये भी होगा, तो आपको जयो जानते होंगे, जो इसका पूरा एक्जैम कर चुके होगे, जिन को यह सारी इंस्टॉक्छन मिल गयी होगे, अच्छे से वो ही बताय होगे, और यह मैंने बहुत लोगों को बहुत जादा लोगों को फोन कॉल पर, टेलिग्राम गुरुप में वाटसप गुरुप में सबको बता है क्या बता है कि जैसे आपके पास कोई प्रश्ण है ठीक है उस प्रश्ण का चार आप्शन्स हैं ध्यान पूर्वक सुनिएगा क्योंकि यह बहुत इंपोर्टन्ट है और आप जैसे जल्दिबाजी में उपर वाला है उप्शन उस फर्स्ट आपको बरना था और आपने ऊपर वाले में भर दिया ठीक है अब नीचे वाले में भी बहुत दिया यहां पर फिर अर्रे यह मैंने क्या बहुत बहुत दिया इतने पिर उट जाईए ठीक है आप गल्ती हो गई ताब वाइट नर और भरने में आप कोतहाट मत करिए और जैसे गोला भरा जाता है है यहाँ आप भरासा disturb यृक निदे जैसे गोला भर जा तो ऑच जिते शेज भरना हो सके जैसे अच्छे बना रहता है जब OMR मशीन के अंदर गर इसको scan किया जाता है तो जहां पर क्रॉस ऐसे बना रहता है OMR उसको recognize नहीं करता है OMR मशीन उसको recognize नहीं करती है जो simply आपका सही रहेगा उसको recognize करके आगे बढ़ जाएगी तो यहां आपके जो गलत होना था आपका option वो कहींने कहीं सही हो जाएगा किया हो जाएगा कहीне कहीं वो सही हो जाएगा और आपको एक number जो नहीं मिलने वाला नवाना था वह एक number आपको दे चला जाएगा ये पहली बात रही पहला instruction जो आपको इस सारी चीज़े पर लागू नहीं होगा या पर प्रश्ण पर लागू गए और आपका जो परस्टेशन डिटेल पर लागू होगा वह यह सेकेंड इंस्रक्शन क्या है कि रिजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर यह मैक्सिमम अब एक्जाम में आप देखेंगे पह पूटी होगे रोल नंबर सही भरा ठीक है तो अगर इसमें से कोई एक भी सही होगा तो आपकी OMR चेक जरूर होगी यह याद रखिएगा बिल्कुल परशान मत हुईएगा तो यह दो आपके लिए इंस्ट्रक्शन से और आई होब कि आप इन दो इंस्ट्रक्शन को फॉल दिवाइड हैं आपके तो जब यह तीस प्रशन सॉल्व कर लिजे अपने कॉपी में तो उसको यह तीस प्रशन आराम से पहले अपने OMR में भर लिजे फिर नेक्स्ट अपने पार्ट पे जाई तो इससे होगा कि लास्ट में जो आप आदा गंटा या पंदर मिनट जो बस रिजल्ट पास सकते हैं सो बेस्ट अफ लग अल अफ यू और जीतना ज्यादा होशके शेयर करते हैं मुस्कुरा तरी थेंक्स अलोट